हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। आज की वीडियो को ज़रा सा भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी कुछ ट्रिक बताऊंगा जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके दोस्तों, तो वीडियो को एंड तक देखना है और ध्यान रखिएगा, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि फर्दर नोटिफिकेशन हमारे चैनल से आपको मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। ओके दोस्तों, तो दोस्तों और वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक भी कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप अपने मोबाइल का डेवलपर कैसे बन सकते हैं? दोस्तों डेवलपर क्या होता है? डेवलपर वो होता है जो किसी सॉफ्टवेयर को बनाता है। ओके दोस्तों, तो आप अपने मोबाइल का वैसे तो इंटरनल डेवलपर तो नहीं बन सकते, लेकिन एक्सटर्नल डेवलपर बन सकते हैं। कैसे, मैं बताता हूँ आपको। इसके लिए क्या करना होगा, मोबाइल की सेटिंग पे जाना होगा। सेटिंग पे जाने के बाद अबाउट फ़ोन का ऑप्शन होता ही है, तो वहाँ पे आपको जाना होगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको हो सकता है अबाउट फ़ोन आपको जगह जगह पे डिफरेंट डिफरेंट जगह पे मिले आपको। ज़रूरी नहीं है जैसे मेरे को सेटिंग पे सबसे ऊपर मिल गया तो आपको भी सबसे ऊपर मिले, हो सकता है आपको सबसे नीचे मिले। देन दोस्तों मेरे मोबाइल में एक ऑप्शन है M I U I version. Okay दोस्तों, ये इसीलिए क्योंकि ये मेरा फ़ोन एम आई का है। आपके मोबाइल में हो सकता है दूसरे तरीके से आइए। तो दोस्तों यहाँ पे मोबाइल के बारे में कुछ स्पेसिफिकेशन होती हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं डिटेल में। तो इस तरीके से जैसे कि ये M I U I version आपको देखने को मिल रहा है, आपको यहाँ पे कंटिन्यूसली क्लिक करना है, यानी कि टैप करना है सात आठ बार। ओके दोस्तों, जैसे कि मैं करूँगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ओके दोस्तों, now you are a developer. Okay दोस्तों, अब आप अपने मोबाइल के एक्सटर्नल डेवलपर बन चुके हैं। क्या है ये एक्सटर्नल डेवलपर, मैं आपको बताता हूँ। अब दोस्तों आपकी यहाँ काम ख़त्म हो जाता है, अबाउट फ़ोन से आप बैक आ जाएंगे। अब आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में एडिशनल सेटिंग पे जाना है। एडिशनल सेटिंग पे जाने के बाद आपको दोस्तों सबसे नीचे ऑप्शन मिल जाता है डेवलपर ऑप्शन। अब आप डेवलपर बन चुके हैं और आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। अदरवाइज़ ये ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता अगर वहाँ पे आप डेवलपर नहीं बने होते तो। डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको ऐसी देखने को मिलेंगी जो अदर, अगर आप डेवलपर नहीं हैं तो आपको देखने को नहीं मिलेंगी। आप चाहें डेवलपर ऑप्शन आपके काम का नहीं है तो यहाँ से ऑफ़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और वापस वहाँ पे सेवन टाइम्स टैप करके इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ऑफ करने के लिए आपको यहाँ ही आना होगा। अब दोस्तों डेस्कटॉप बैकअप पासवर्ड क्या है, आप यहाँ पे डेस्कटॉप का बैकअप पासवर्ड बना सकते हैं अपने इस जो आपकी डिवाइस है। ओके दोस्तों, और आपकी जो डिवाइस है पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड हो जाएगी। ये चीज़ें आप यहाँ पे जाके कर सकते हैं जो कि आपको नहीं पता होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है आपके मोबाइल का, आपकी डिवाइस का। ओके दोस्तों, स्टे अवेक, स्टे अवेक ऐसा फीचर है आपकी जो स्क्रीन है वो स्लिप नहीं होगी जब आप चार्ज करेंगे। इस ऑप्शन को आपको ऑन करना होगा। इसी तरीके की आपको डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारी सेटिंग्स यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। ओके दोस्तों, एक ऑप्शन बंद है, ये ऑप्शन चालू होगा अगर आप यहाँ पे कुछ चीज़ें करेंगे, मैं आपको बताऊंगा वो। ओके दोस्तों, दोस्तों Bluetooth H C I snoop log capture और ब्लूटूथ एच सी आई, ये दोस्तों ब्लूटूथ के जितने भी पैकेट होते हैं उनको एक फाइल में एक तरीके से कंबाइन करके आपको शो करता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट फीचर है, इनकेस अगर आपको यूज़ करना है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, बहुत सारे फीचर आपको यहाँ पे ऐसे देखने को मिलेंगे जो कि बहुत ही amazing होंगे। ओके दोस्तों, दोस्तों एम आई अनलॉक स्टेटस, ये आपकी डिवाइस को चेक करके बताएगा लॉक्ड है अनलॉक्ड है। ओके दोस्तों, इसके अलावा automatic system update, automatic system update, apply update when device restart. आपकी डिवाइस जब भी रीस्टार्ट होगी ये अपने आप चेक करेगा कि कोई अपडेट आई है एम आई की तरफ से, देन वो उसे अपने आप ही अपडेट कर लेगा। ओके दोस्तों, डेमो मोड, डेमो मोड होता है दोस्तों एक ऐसी सेटिंग जो आपको एक तरीके का प्रोफार्मा यानी कि आपको एक तरीके का डेमो शो करेगा और आप वहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें ऐसी देख सकते हैं जो आपको मोबाइल में एक तरीके से बिल्कुल मिरर इमेज की तरह आप उसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, बहुत सारी सेटिंग आपको ऐसी देखने को मिलेंगी दोस्तों जो आप देखने से वंचित हो जाते हैं। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे जाके आप बहुत सारी सेटिंग्स को चेक कर सकते हैं, बहुत सारी amazing चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। लॉगर अगर देखना है तो लॉगर देख सकते हैं, लॉग लेबल देखनी है, फीचर फ्लैग, बहुत सारी सेटिंग आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। ओके दोस्तों, सिस्टम ट्रेसिंग, सिस्टम ट्रेसिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ record system activity and analyse later to improve performance. आप अपने मोबाइल को ट्रेस, अपने सिस्टम को इसको ट्रेस कर सकते हैं। ट्रेस का कहने का मतलब है आप एक्टिविटी देख सकते हैं और एक्टिविटी को ध्यान में रखते हुए आप इसकी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर सकते हैं। ओके दोस्तों, wireless display certification, show show option for wireless display certification, turn on WiFi coverage extension. तो ऐसी ऐसी सेटिंग्स आपको देखने को मिलेंगी जो सिर्फ एक डेवलपर ही जानता है इन सेटिंग्स की क्या अहमियत होती है। ओके दोस्तों, तो बहुत सारी सेटिंग आपको यहाँ देखने को मिलेंगी जो कि अनगिनत है। ओके दोस्तों, कुछ सेटिंग मैं आपको और भी बता देता हूँ, जैसे कि शो नोटिफिकेशन, चैनल वार्निंग, इन सब के बारे में अगर आप जितना जानेंगे उतना डीप में आप घुसते जाएंगे। ओके दोस्तों, एक सेटिंग मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, वो यहीं पे मिलेगी हमको।
ढूंढ लेते हैं दोस्तों एक बार। बहुत ही amazing amazing सेटिंग्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगी जो कि बहुत ही कूल होती हैं। ओके दोस्तों, चलिए देख लेते हैं कौन कौन सी सेटिंग यहाँ पे। यहाँ पे वाईफाई से रिलेटेड सेटिंग है। ओके दोस्तों, हार्डवेयर से रिलेटेड है, यूएसबी से रिलेटेड सेटिंग्स हैं। ओके दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा अमेज-, amazing सेटिंग आपको देखने को मिल जाती हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे चाहें तो आप अपने मोबाइल का टच भी एक तरीके से मैनेज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, विंडो एनिमेशन स्केल, आप अपने मोबाइल का एनिमेशन स्केल इसकी मदद से बढ़ा सकते हैं। अभी एक गुना है, अब इसे डेढ़ गुना कर सकते हैं आप। ओके दोस्तों, चाहे तो इसे दस गुना कर सकते हैं। एनिमेशन स्केल बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव्ड हो जाएगा इसका। ओके दोस्तों, अभी मैं इसे नॉर्मल देखिए, देखिए एनिमेशन आप देख रहे हैं कितनी तरीके का बहुत सही हो गया। ओके दोस्तों, आप चाहें तो इसे ऑफ भी कर सकते हैं और इसे फास्ट भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इस तरीके से मैं अभी इसे सिंपल कर देता हूँ। ट्रांजिशन एनिमेशन, एनिमेशन स्केल, इसको भी आप चाहें तो इसको इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कूल लगता है। तो ऐसी ऐसी सेटिंग देखने को मिलेंगी यहाँ पे आपको जो आपने कभी नहीं देखी होंगी। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा इस सेटिंग्स को जो कि काफ़ी amazing है। मज़ा आएगा अगर आप इस सेटिंग को यूज़ करेंगे तो। बहुत amazing सेटिंग्स हैं यहाँ पे। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।